तो गाइज मैं आपको Robert the Reborn movie explain करने जा रहा हूँ जो कि 2020 में release हुई थी तो चलिए movie का exploration स्टार्ट करते हैं जैसे movie स्टार्ट होते हैं तो हम देखते हैं कि एक husband wife जो की आपस में लड़ रहे थे उनका बेटा पीचे बैट कर रो रहा था कि उनके mom dad क्यों लड़ रहे हैं वो दोनों आपस में बहुत ही भहस कर रहे थे और एक दूसरे को तो मार भी रहे थे उसका husband अपनी wife को थपड मारता है तो उसका बेटा बहार भाग जाता है और उससे नराज होकर अपने पापा से तो उसके पापा को सुनाने लगता है बोलता है कि आप बहुत बुर है अपनी मेरी मम्यों को हमेशा आप ऐसी मारते हो तो उसका पापा उसको गुस्से माग एक थपड लगा जेता है जिसके वो नीचे गिर कर मर जाता है उस रड़गे का नाम Robert था और यहीं पर यह सिन कट हो जाता है अब हमें सीन सॉवेट यूनिन के तरफ दिखाया जाता है 1951 में जहाँ पर एक ओल्ड लेड़ी बहुत ही बिमार हुई थी तो उसको इलाज करने के लिए एक डॉक्टर को बुलाया था इनके सॉवेट यूनिन के ओफिसर ने तो इनस ओफिसर एक सला मांगता है पूछता है कि अब क्या करें इनको जल्दे से जल्दे में ठीक करना होगा तो जैसे ही डॉक्टर उने बोलता है कि इनको रेस्ट चीज़ए ये बात बोलकर डॉक्टर जाने लगता है अपने घर की और तभी ओफिसर उसको शूट कर दे उसका नाम था मायर हार्ड तो ड्रिंक करने के बाद लॉडण महां से चला जाता है उस भूडे के घर के पीछे जैसे वो मेर के घर में एंटर होता है भाएसे ही पीछे से मेर भी आ जाता है और उसको बूलता है कि अपने गन लिका लो तो उसके साथ-साथ वह गन उसको दे वो बोलता है कि वार के दोरान तुम जर्मनी में वांटिड बन गए थे तुमने एक बुक शुरा ले थी जिसके वज़े से तुम निर्जीव चीजों को भी जीवित कर देते हो तो इसलिए तुम्हें पगड़ना जुरूरी था क्यूंकि उसके पास एक बुक हासिल हो गई थ जिसके जिसे वह किसी भी चीज़ को जीवित कर सकता है तो इसलिए वो बुक लेने के लिए उसके पास आया है तो उसे मेर बोलता है कि अच्छा चलो ठीक है अब तुम्हें मेरे साथ एक गेम खें लिगी कि वो तीन बारी तुम्हें शूट करेगा अगर शूट हो गया तो मेरे बच्चे तुम्हें नहीं जाने देंगे मेरे बच्चे से यानि की मतलब की रॉबर्ट मिस सेकलॉप और निकलॉफ इन डॉल्स को इसने जीवित कर दिया था मंत्र पढ़कर उस बुक में से तो इसलिए रॉबर्ट अब उस लिड़के को भी मार देता है यही पर अब उसका पती साफ मना कर देता है विकॉज उसको यह सब चीजों में इंट्रस्ट नहीं था तो ओल्गा फ्लाइट पकड़कर वहां पर चली जाती है चैंटिट शो देखने के लिए जब वह एंचैंटिट शो देखने जाती है तो हमें वहीं देखने को मिलता है मेर और जो की हाथों में कोई रोड है और उसके हाथ में एक नाइफ पकड़ा हुआ था जिसकी वज़ेसे वह यहां वहां मूव कर रही थी तो सब उसके लिए तालिया बजाते हैं दूसरी बारी में हम देखते हैं मिस सेस्कलॉफ इस डॉल का नाम था यह तो और वह भी मूव कर रही हो कि बिना रोड के लिए अब हम ओलगा को देखते हैं जो की मेर से पूछने वाली होती है कि तुम ऐसे कैसे कर लेते हो बिना उसके मलब कि तुमारी डॉल्स कैसे बोल पाती है कैसे चल पाती है बिना रोड के बिना किसी सारे के तो वह बोलता है कि एक जादूगर से ऐसे सव पूछते तो आदमी ओल्गा को कुछ नहीं बताता तो ओल्गा अपनी फ्लाइट लेकर मोस्को की तरफ से लिजाती है तो वह ऑफिसर को सारी बाते बताने लगती है कि कैसे वह डॉल पर वह उसकी बातों का विश्वास नहीं कर रहा था तो ओल्गा उसे बोलते कि जैसे वह निर्जीव चीजों को जिवित कर सकता है वैसे ही वह इंसानों को जोके मर होया है उनको भी जिवित कर सकता है इसलिए वह बुक लेनी जरूरी है तो उसको वह किसी तरह बुक के बारे लोगों को तो इसलिए वापिस ओलगा वे भुक लेने के लिए उस आद्मी के पास जाती है, पर वो भुड़ा आद्मी उसको साफ मना करते तया है, बोलता है कि मेरे पास कोई भुक नहीं है, तो घुट कर ले हैं, यम भी आद्मी को सूट पर अदमी मेरा करते है जिसके कारण उसकी भी वहाँ पर मोत हो जाती है उसके बाद आफिसर को उसकी चिंता हो रही होती है क्योंकि उसने बोला था कि मैं 5 घंटे बाद अपना आप कॉल कर लूगी तो हुआ पर दो आदमी को बुला कर वो बोलता है कि फ्लाइट लेकर वहाँ पर जाना पड़ेगा ओल्गा को लेने के लिए तो उसके बाद वहाँ पहुच जाते हैं ओल्गा को देखने के लिए तो वह उसको मरा पाते हैं तो वह बहुत रोता भी है क्योंकि वह उसकी वाइफ थी इसलिए तो अब उसको तो बुक चाहिए थी ताकि वह उसको भी जिन्दा कर सके तो वह किसी ना किसी तरह उस भूडे को वहाँ से लिकाल कर ले जाते हैं अपने साथ फ्लाइट में बिठा लेते हैं और वह उसे पूछने रखते हैं कि इसे बुक को यूज कैसे करें तो पहली बारी वह अपने ओफिसर को बुला कर उसको शूट कर देता है उसके बाद वह अपिसे मंतर पड़ता है तो जिसके कारण वह जिन्दा हो जाता है तब ही हम फ्लाइट में एक ओफिसर को देखते है जो कि किचन के और जा रहा था जैसे ही वह देखता है तो वहाँ पर एक डॉल आकर उसे भी मार देती है दूसरे तरफ जब दूसरा ओफिसर उसको चेक करने के लिए जाता है तो पीछे से रॉबर्ट डॉल आकर उसको भी मार देती है उनके आपसे बहुत भैस भी होती है कि इसले हमारा नहीं था तो इसलिए अपने Boss को ही Shoot कर देता है कि यह सारे मर चुके है सब को कुछ ना कुछ चोटे जरूर आई थी और खरोच भी बहुत आई थी पर इस डोल को और उस भुड़े आदिवी को कुछ नहीं आये था तो वे डोक्टर इस बात से बहुत अचमबा था और उसको साथ में एक बुक भी मिलती है जिसको वे पढ़ता है बुक को जब वे उस बुक को पढ़ता है तो वापे से मंत्र जाग जाते है उन डोल्स के अंदर और वे जिवित हो जाती है बुक का काम ही यही था कि निरजीव लोगों को जिवित कर सके तो अब क्या कहना था वे डोक्टर को भी मार देते हैं भूरी तरह से अब वो भुड़ा आदमी और वो तीन डोल्स को लेकर महा से चला जाता है